नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, इस रामबाण उपाय से पीठ दर्द, टांगों के दर्द और रीढ़ की हड्डी के दर्द को कहें अलविदा हमेशा के लिए। जी हाँ, यह है आज का हमारा टॉपिक आप सभी के लिए, सूखी अंजीर। इसमें फाइबर होता है जो हमारे पाचन तंत्र को मजबूत करता है और दिल को सेहतमंद रखने में मदद करता है। फाइबर से कब्ज भी ठीक होती है। यह फल कई खनिज पदार्थों से भरपूर होता है, जैसे कि मैग्नीशियम, आयरन, कैल्शियम और पोटेशियम। ये खनिज हड्डियों की मजबूती के लिए ज़रूरी होते हैं, साथ ही प्रतिरोधक क्षमता और चमड़ी के लिए भी फायदेमंद होता है। अंजीर शरीर से हानिकारक एस्ट्रोजन को कुदरती निकालने में मदद करता है। शरीर में एस्ट्रोजन्स के ज़्यादा मात्रा कई समस्याओं को उत्पन्न करती है, जैसे कि सर दर्द, यूट्राइन और ब्रेस्ट कैंसर भी हो सकता है। इसके बाद सूखी खुबानी, ये फल antioxidant, potassium, non heme iron और डाइटरी फाइबर का एक बहुत ही अच्छा स्रोत है। खुबानी में पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट्स हमारे शरीर में प्रतिरोधक क्षमता, सेल की वृद्धि और आंखों के लिए बहुत फायदेमंद होते हैं। नन्हे में आयरन शरीर में आयरन की कमी को पूरा करता है, जो कि संसार में सबसे आम पाई जाने वाली समस्या है। सूखा आलू बुखारा, जी हाँ, सूखे आलू बुखारे में पाए जाने वाले जैविक सक्रिय पदार्थ रेडियोथेरेपी या अन्य विकिरण आवरण से होने वाले अस्थि क्षति को रोकने में प्रभावी होते हैं। सूखा आलू बुखारा विकिरण से हड्डियों की रक्षा करता है। फाइबर से भरपूर होने के कारण यह कब्ज से छुटकारा दिलाता है और पाचन शक्ति बढ़ाता है। अब आइए जानते हैं इसके सेवन करने के तरीके को। हमने जो आपको बताया, इन तीनों फलों का सेवन आप सूखने के बाद पूरा सेवन करके या इनका चूर्ण बनाकर पानी से सोते वक्त ले सकते हैं। ध्यान रहे, तीनों की मात्रा बराबर और बारी-बारी से लेना है, एक साथ नहीं लेना है। जी हाँ, ये नहीं करना है कि इसको एक साथ मिश्रित करके लेना है, आपको अलग-अलग से तीनों का प्रयोग करना है। थोड़ी-थोड़ी देरी में आप ले लीजिए, गुनगुने पानी से लीजिए तो ज़्यादा फायदा करता है। जोड़ों के दर्द से और पीठ के दर्द से, टांगों के दर्द से, रीढ़ की हड्डी में अगर दर्द है तो आप छुटकारा पा जाएंगे इसकी सहायता से। जी हाँ दोस्तों, तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।